तो आपको प्रिशला टॉपिक याद बना चाहिए, हमने ये पढ़ाया था कि बिद्दुत विधुव के कारण अप्छी एस्थिति में बिद्दुत विभव का मान क्या होता है बतला सकते हैं? बिल्कुल हम ये बतलाए थे कि यदि कोई बिद्दुत विधुव है, जिसका बिद्दुत विधुव आग्धुरुण पी है तो इसे आर दूरी पर अच्छी एस्थिति में बिद्दुत विभव बिद्दुत विधुव एक्टिव कोईश्चन को भी हम सॉल्ड करा चुके हैं तो जितना भी आपको पढ़ाया जा रहा है, आप प्रैक्टिस में रखते रहें हमीशा उसका प्रैक्टिस करते रहें और सबको इसको सियर करते रहें ताकि lockdown है, आपको पता है कि पढ़ायी बंद है, तो किसी की पढ़ायी में बाधित नहीं होनी चाहिए यह नहीं कि केवल अपने पढ़ लिए और अपने ही तक्सी में तरख दिए तब तो आप स्वार्थी हो गए और स्वार्थी हमारे शिश्च तो होए ही नहीं सकते इसलिए सभी लोगों से हम यह कहना चाहेंगे कि जितना हो सके पहले इसको सियर करते रहें ताकि किसी काभी पढ़ायी बंद होना नहीं चाहिए चलिए अब हम लोग अपने टॉपिक पढ़ाती हैं आपको पता होगा हमको आज बढ़ाना है बेद्दुत्विधुव के कारण बेद्दुत्विभव और कंडिशन है दूसरा नीड़ अक्षी अरिष्थिदी अट एक्विटोरियल पोजिशन तो है आप चित्र में देख सकते हैं यहां हम आपको दिखा रहे हैं कि कलपना कर लिया जाए कि एक बेद्दुत्विधुव है जिसमें माइनस क्यू तथा प्लस क्यू आवेश हैं और ये दोनों ही आवेश एक दूसरी से तू यल दूरी पर इस्थित हैं तथा इस बेद्दुत्विधुव का बेद्दुत्विधुव आभुर्ण पी है वै इस बेद्दुत्विधुव के मध्य बेद्दु से आज़ दूरी पर नीरप्छिय इस्थिति में एक बेद्दु पी है और इसी बिंदू P पर आपको बिद्दुत विभव का मान निकालना है तो आप इसको नोट भी कबते रहे लिख शकते हैं कि कलपना करते हैं कि एक बिद्दुत विद्रू है जिसमें माइनस Q तथा प्लस Q आविश एक दूसरी से टू यल दूरी पर इस्थित हैं इस बिद्दुत विद्रू का बिद्दुत विद्रू आगुर्ण P है और इस बिद्दुत विद्रू के मध्य बिंदू से आरदूरी पर नीरप्छिय इस्थिती में एक बिंदू P है जहां परडामी बिद्दुत विभव का मान निकालना है वह हमने कहा कि consider an electric dipole in which minus Q and plus Q charge particle are placed at distance 2L from each other and you have to find the electric potential at point P which is situated at distance R from the center of electric dipole at equatorial position तो कैसी विभव का मान निकाला जाए इसको भी तो हम समझा चुके हैं याद होगा हमने ये बतलाया था कि जब भी कोई system कई विद्दुत आवेशों से मिलकर बना होता है तो सारे आवेशों के कारण अलग अलग विद्दुत विभव का मान निकालती है और चुकी विद्दुत विभव एक अदीश राशी है तो सीधा सीधा जोड देंगे शामान ये बीज गनेती या योगफल के नियम से जोड देंगे तो भाई अब तो आप मोले प्राशिस को समझ रहे हैं यहीं हमने कहा कि if any system is made up of more than two charge particles then we calculate the value of electric potential due to all the charge particles and you know that electric potential is a scalar quantity hence we add them by simple algebraic process तो चलिए अब हम लोग विभव निकालनी का कारे करते हैं अच्छा विभव निकालनी से पहले एक और चीज़ आपको हम समझा दें कि जब विभव निकालेंगे तो सुत्रयाद होगा b is equal to 1 by 4 by epsilon not into q by r तो भाई यहां r चाहिए और r का मतलब क्या हुआ तो आवेश और उस बिंदू के बीच की दूरी भाई धर minus q और वहाँ पर p तो यह दूरी चाहिए या उसी प्रकात से जब प्लस q आवेश के कारण निकालेंगे तो q और r के बीच की दूरी तो आप चित्र में देख सकते हैं यदि हम लोग इस त्रिभूज पर विचार करें तो यह त्रिभूज एक समपोल त्रिभूज है और सम कोल त्रिभूज में आप लोगे छोटी क्लास से पढ़ते आ रहे हैं उसमें एक्ठियूरम लगता है पाइथा गोरस प्रभियर और यह कहता है कि कर्ण बराबर अंडर उट लंब इस्वायर प्लस आधार इस्वायर तो यहां पर भाई आपको कर्ण निकालना है और लंब का मान है आर जबकि आधार का मान है मध्य बिन्दू है तो 2L का आधा इर तो आप कर सकते हैं कि चुकी कर्ण बराबर अंडर उट लंब इस्वायर प्लस आधार इस्वायर तो लिख सकते हैं कि यहां यह दूरी का मान अंडर उट आर इस्वायर प्लस L इस्वायर और उसी तरह से उधर वाले दूरी का मान भी होगा अंडर उट आर इस्वायर प्लस L इस्वायर तो चलिए अब हम लोग विभाव निकालती हैं तो काशकते हैं कि minus q आविश के कारण बिन्दू पीपर बिन्दूत विभव और यदि इसको वीवन मान लिया जाए तो आप समझ रहे हैं आप समझ रहे हैं कि वीवन इस इकोई टुवन पाई फूर पाई ये शाईले नॉट इन्टू q तो आप के जगह माइनस q की बात कर रहे हैं तो माइनस q बाई अंडर रूट आर इस्वायर प्लस ये ल इस्वायर क्योंकि दूरी की चर्चा को हम अभी अभी कर चुकी हैं और यदि माइनस को पहले भेज दिया जाए तो लिख शक्ते हैं कि विवन की बाई फूर पाई एफशाईले नॉट इन्टू q बाई अंडर रूट आर इस्वायर प्लस एल इस्वायर और इसी प्रकार से आप समझ रहे होंगे कि अब तो प्लस q ही बच गया तो बाई प्लस q की कारण विभौ निकालेंगे तो काशकते हैं कि प्लस q आविश के कारण विदू पी पर उत्पन विद्दूत विभौ और यदि इस विभौ को हम लोग भी टू माल लें तो काशकते हैं कि विटू इस इकवर टू वन बाई फूर पाई एफशाइल नॉट इन्टू क्यू बाई अंडर रूट आई स्क्वायर प्लस एल स्क्वायर तो वहिए अलग-अलग विभौ तो हम लोग निकाल चुके हैं और अब आपको पता है कि दोनों को जोड देंगे तो काशकते हैं कि विदू पी पर परिडामी विदूत विभौ भी इज इकवर टू विवन प्लस भी टू माल लिया जाए एक्वेशन फरस्ट तो अब हम लोग भी वन और विटू का मान तो निकाल चुके हैं तो वह इस मान को इस शमिकरण में रख देंगे यदि लिखा जाशकता है कि विवन तथा विटू का मान शमिकरण एक में रखने पर और यदि दोनों वैलू को लिख दिया जाए तो लिख शकती है कि विवेशन फरस्ट और आप देख रहे हैं कि दोनों का मान बराबर है लेकिन एक प्लस और दूसरा माइनस तो रिज़ट होगा जीरो नहीं समझे और ये भाई प्लस चार और माइनस चार जब दोनों को जोडेंगे तो यहाँ पर भी दोनों का मान बराबर यानिशार लेकिन एक प्लस और दूसरा माइनस तो रिज़ट क्या होगा जीरो तो ठीप उसी प्रकार से यहाँ पर भी रिज़ट क्या होगा जीरो तो आप देख चुके हैं कि बेद्दुत द्विधुव के कारण नीरक्षिय इस्थिति में बेद्दुत विभाव का मान सुन्य होता है तो यहाँ देखिए कोश्चन सौल्व करना भी हो तो भाई कुछ है ही नहीं कोश्चन बनेगा ही नहीं क्योंकि रिज़ट हर समय क्या होगा जीरो तो जब ही आपको अब्जेक्टिब कोश्चन आता है तो आपको अपनी दिमाग में यह थोड़ा शेट करके रखना है कि चुकी नीरक्षिय इस्थिति है और नीरक्षिय इस्थिति में कोई फर्मूला नहीं बना बलकि रिज़ट आया था जीरो यानि आपका एंसर जीरो पर लगना चाहिए आपका टिक जीरो पर लगना चाहिए तो यह था बेदुद्ध विधुव की कारण नीरक्षिय इस्थिति में उत्पान बेदुद्ध विभव